कि भाई सबके घर में लाइट है, हमारे घर में लाइट नहीं है। तो पता करवाए कि क्या बात है भाई कि हमारे घर में लाइन क्यों नहीं है। बिल्कुल ये सोचा समझा साजिश है, तंग करने का ये उनका वो ठान लिया तंग करने का। इससे पहले भी एक बार ऐसे हुआ था, माननीय के घर का लाइट का मतलब कि कुछ का भी पेमेंट हो तो विधानसभा करती है, सरकार करती है। कहीं किसी के पास काला धन है, हमारे पास काला धन नहीं है, हमारे पास घोटाला का पैसा नहीं है कि आप चौंसठ हज़ार बोलेंगे और अटेंडम चौंसठ चौंसठ हज़ार का लोग बिल पेमेंट कर देगा।
नमस्कार, आप live cities देख रहे हैं, मैं हूं आपके साथ रोहित वर्मा। देखिए, बिहार में आम तो आम, अब खास लोगों के घर की भी बिजली घंटों से कटने लगी है। ये देखिए, इस वक्त हम पूर्व मंत्री और बीजेपी के विधायक Neeraj Singh Bablu के सरकारी आवास पर हैं। अगल बगल कई माननीय का घर है, कई विधायक, कई एमएलए यहां पर रहते हैं। राजद, जेडीयू, बीजेपी, सभी राजनीतिक दल के विधायक इसी जगह, इसी कंपाउंड में रहते हैं। मगर Neeraj Singh Bablu के जो सरकारी आवास है वहां पर उनकी बिजली काट दी गई है। उनकी पत्नी हमारे साथ है, बीजेपी से पूर्व एमएलसी भी रह चुकी है। आखिर पंखा होकने का कारण, इसके पीछे क्या 12 बजे से बिजली कटी हुई है, परेशानी कितनी हो रही है?
पंखा होकने का कारण तो जान आप लोग देख ही रहे हैं कि कितना गर्मी है, काफ़ी गर्मी है और हमारे घर में बारह बजे से लाइट काट दिया गया है।
अच्छा।
जब हमारे घर में लाइट कटा तो लाइट कटने के बाद आधे एक घंटे के बाद हमको लगा क्या कि चलो कोई बात नहीं, हो सकता है कभी कभी इशू होता है तो सबका लाइट कटा हुआ होगा।
जी।
तो देखने के बाद पता चला कि भाई सबके घर में लाइट है, हमारे घर में लाइट नहीं है। तो पता करवाए कि क्या बात है भाई कि हमारे घर में लाइन क्यों नहीं है। तो अधिकारियों से बात हुई तो अधिकारी हाँ अभी देखवा लेते, अभी देखवा। जब अधिकारी को ए, आधे एक घंटे फ़ोन मतलब कि करते दो घंटे के बाद अधिकारी आते हैं, आते हैं तो वो क्या बोलते हैं, हो सकता है कि आपका बिजली बिल ज़्यादा हो गया होगा ना, इसीलिए हाँ लाइन आपका काट दिया गया।
जी। जी। काट दिया गया। अच्छा। हाँ।
तो भाई दिखवाए वहाँ से, जब विधानसभा से पता चला कि भाई चौंसठ हज़ार का बिजली बिल है, तो चौंसठ हज़ार का बिजली बिल है या कितना का भी बिजली, सबसे हम ये पत, मतलब बताते हैं, आप लोग सबको पता है कि माननीय के घर का लाइट का मतलब कि कुछ का भी पेमेंट हो तो विधानसभा करती है, सरकार करती है।
जी। जी। जी।
और ऐसा ही नहीं, अगर आपको ऐसा मंशा है कि जो विरोधी हैं, माननीय हैं, जो आपके खिलाफ बोलते हैं, सरकार के खिलाफ, जो सरकार को आईना दिखाने का काम करते हैं, तो वो उस टारगेट पे ले लेते हैं, उनको माननीय को तंग करने पे लग।
लग, लगता है कि जिस तरीके से नीतीश कुमार को घेरते हैं Neeraj Singh Bablu जी, तो उसको लेकर साजिश।
बिल्कुल ये सोचा समझा साजिश है, तंग करने का ये उनका ठान लिए तंग करने का। इससे पहले भी एक बार ऐसे हुआ था तो चलो भाई कोई बात नहीं, कह सुन करके हो गया। ये दूसरी बार ऐसा, अगर सबके घर का होता तो कोई बात नहीं है। आप उनको, वो भी वैसे माननीय को, जो माननीय उनको आईना दिखाने का काम करते हैं, उनको वो टारगेट पे ले लेते हैं। और उनको अब भी तो आप जैसा कि मैं बताई कि विधानसभा से पेमेंट होना था और विधानसभा से नहीं आप अगर ये कह देते कि नहीं भाई आप विरोधी हैं, हम आपका पेमेंट नहीं करेंगे, और बिना कहे हम ये भी कह रहे हैं कि आप पटना छोड़ के चले जाइए, तो आपके कहने से हम लोग जनता के सेवक हैं, हम लोग आवाज़ उठाएंगे, मुद्दा रखेंगे, आप जो आ, कुछ करेंगे तो आपको आईना दिखाने का काम करेंगे नीतीश बाबू।
जी, ये लाइट कटने से कुछ नहीं होगा।
आ, नहीं, आपके इतना तंग करने से हम लोग तंग होने वाले नहीं हैं। और आप एकाएक अगर पता चलता है कि चौंसठ हज़ार का बिल, तो चौंसठ हज़ार का बिल आप लोग ही बताइए कि कहीं किसी के पास काला धन है, हमारे पास काला धन नहीं है, हमारे पास घोटाला का पैसा नहीं है कि आप चौंसठ हज़ार बोलेंगे और अटेंडम चौंसठ चौंसठ हज़ार का लोग बिल पेमेंट कर देगा। आप देख रहे हैं कि कितना परेशानी हो रही है। अभी आप लोग को भी आए कितना देर हुआ, दस पंद्रह मिनट से आप लोग हैं और आप लोग अपना हाल देख लीजिए। और जब आप लोग का दस पंद्रह मिनट में ऐसा हाल हो रहा है तो बारह बजे से अभी साढ़े छः बज रहा है, हमारा क्या हाल हो रहा होगा।
तो देखिए, साफ तौर से छह घंटे से बिजली कटी हुई है। अब देखने वाली बात है कब तक बिजली आती है। परेशानी खूब है। इस खबर में बस इतना ही। अगर आपने अब तक live cities को सब्सक्राइब नहीं किया है, जल्द से जल्द live cities को सब्सक्राइब कर ले। धन्यवाद।